नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमारे पास जो पहले हमने स्टडी के लिए काम किया था, अभी हम स्टडी के ऊपर फोकस कर रहे हैं और अभी हमारे पास में जो कॉलेजेस हैं वो टॉप लेवल के कॉलेजेस हैं, कनेक्टेड हैं सिंगापुर में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी हमारे पास में जो कोर्सेस हैं वो दो टाइप के कोर्सेस हैं, एक Diploma in Hospitality Management और एक दूसरा जो कोर्स रहेगा वो रहेगा Diploma in Supply Chain Management। और ये दोनों कॉलेज काफ़ी टॉप लेवल के कॉलेज हैं। अगर कोई कैंडिडेट इंटरेस्टेड होगा तो उसमें अप्लाई कर सकता है और इनका जो इंटेक है, इंटेक के हिसाब से काम रहेगा। अभी हम जुलाई इंटेक के लिए फाइल सबमिशन कर रहे हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड वो अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है कि इसमें जो, जो भी कॉलेज की फ़ीस होती है ना, कैंडिडेट को खुद ही भरना होगा। हमारा जो नॉर्मल Office चार्ज होगा वो आपको Office में भरना होगा, लेकिन बाकी की जो फीस होगी ना, कैंडिडेट को अपने हाथों से बैंक में जाके कॉलेज के अकाउंट में फ़ीस जमा करनी होगी। जो प्रोसेसिंग टाइम है वो दो से तीन महीने के अंदर उनका काम हो जाएगा इंटेक के हिसाब से। जैसे जैसे इंटेक होगा, कभी कभी डेढ़ महीने में भी काम हो जाता है। अगर उनका इंटेक पास में है तो उनका जल्दी काम हो जाएगा, अगर उनका इंटेक बाद में है तो थोड़ा लेट होता है, लेकिन काम ज़रूर हो जाता है दो से तीन महीने के अंदर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लोग जिस भी, किसी भी कोर्स में जाए, लेकिन वहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करते ही और पार्ट टाइम जॉब मिल भी जाती है। कोई भी कैंडिडेट अगर वहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं, जो <clears throat> कॉलेज की जो फीस होती है ना, Diploma की फ़ीस जो कॉलेज की अलग-अलग कॉलेज के हिसाब से देखा जाए तो किसी कॉलेज में साढ़े पाँच हज़ार सिंगापुर डॉलर होती है, किसी में छः हज़ार होती है, किसी में साढ़े छः हज़ार होती है। उसमें कॉलेज का लेवल प्लस माइनस होता है, किसी में सात हज़ार भी होती है। और Supply Chain Management की बात करेंगे ना, तो जो कॉलेज हमारे साथ में कनेक्टेड है, ये एक बहुत ही टॉप लेवल का कॉलेज है। वहाँ पर साढ़े सात हज़ार सिंगापुर डॉलर सैलरी मीन्स उनका जो फीस होती है कॉलेज की, साढ़े सात, आठ हज़ार, साढ़े आठ हज़ार, दस हज़ार, डिपेंड करता है कोर्स के हिसाब से रहती है। और उसमें से कैंडिडेट को वेटेज काफ़ी अच्छा मिलता है क्योंकि कॉलेज का लेवल काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। अगर आपने कहीं से भी कोर्स किया उसमें से कॉलेज का लेवल आपके लिए रियली बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक रेप्यूटेड कॉलेज से पास होते हैं उसकी वैल्यू अलग होती है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करेंगे तो कोई भी कैंडिडेट जो Supply Chain Management में जाने वाला है ना, वो 10th और 12th होगा, वो अप्लाई कर सकता है। दोस्तों, हमारे पास में रिक्वायरमेंट्स हैं और इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। और इसके अलावा जो लोग भी इसमें अप्लाई करने वाले हैं, दोनों कोर्स में किसी भी कोर्स में करने वाले हैं, उनके लिए ये बेस्ट प्लेस होगा, क्योंकि बाकी देशों में जाएंगे तो अलग-अलग क्राइटेरिया होते हैं, उनकी फ़ीस ज़्यादा होती है, सिलेक्शन फास्ट नहीं होता है, वीज़ा फास्ट नहीं होता है। लेकिन सिंगापुर में ये चीज़ें बहुत फास्ट होती हैं। अगर आपका Offer Letter आया तो वीज़ा ज़रूर आएगा। सो दोस्तों, ये महत्वपूर्ण चीज़ होती है कि अगर कोई भी कैंडिडेट जिसने अप्लाई किया और उसका Offer Letter आया और डॉक्यूमेंट्स बराबर हैं तो डेफिनेटली उसका वीज़ा 99% तो आना ही चाहिए। कभी-कभी कुछ इश्यू होता है उनके डॉक्यूमेंटेशन में तो वीज़ा नहीं आता। और इसमें से कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या जमा करना है, 10th की, 12th की कॉपी जमा, मीन्स Marksheet की सर्टिफिकेट, Marksheet और सर्टिफिकेट जमा करना है। इसके अलावा बर्थ सर्टिफिकेट ज़रूरी है और स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी ज़रूरी है। ये तीनों डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़रूरी हैं।
अगर उन्होंने कहीं पर काम किया तो जो गैप है या काम स्टडी में गैप है वो शो करना पड़ेगा। कहीं पर वर्क किया तो उसका Experience Certificate सबमिट करना होगा। बहुत आसान है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। अगर किसी ने 2010 में पढ़ाई की है और उसके बाद में आज 2022 से अगर वो अभी भी स्टडी करना चाहे तो भी वो कर सकता है, बशर्ते वो अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपर प्रेजेंट कर सके कि 2010 से 2022 के बीच में उसने क्या किया, और उसका बर्थ सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट बराबर होना चाहिए और बर्थ सर्टिफिकेट भी इंग्लिश में ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि लोकल लैंग्वेज में हो, अगर लोकल लैंग्वेज में है तो उनको भी उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके मिस इंग्लिश में ही बनवाना होगा, उसका एडिशनल प्रोसेस होगा, वो करना पड़ेगा। लेकिन बर्थ सर्टिफिकेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, उसी के बेस पे वीज़ा निकलता है। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं 18 साल से लेकर 32 साल के बीच में, कोई 16 साल से लेकर 16 से लेकर 32 के बीच में कोई भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होगा वो अप्लाई कर सकते हैं। Male Female दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और सिंगापुर में स्टडी वीज़ा रियली बहुत अच्छा है, क्योंकि स्टडी वीज़ा पे जो जाने वाले लोग जाते हैं उनको पार्ट टाइम में भी काफ़ी अच्छी इनकम होती है। पार्ट टाइम में जो काम करते हैं ऑफिशियली उनको अलाउ नहीं होता, लेकिन मैक्सिमम लोग 95% लोग काम करते ही हैं। सिंगापुर में जितने लोग जाते हैं मैक्सिमम लोग 95% लोग कहीं ना कहीं काम करते हैं और एम्प्लॉयर भी स्टूडेंट को ही पसंद करता है, जिससे कि उनको उनको एसपास वीज़ा नहीं देना पड़ता है, ना ही एसपास वीज़ा का कोटा निकालना पड़ता है। और स्टूडेंट वीज़ा में जो लोग जाते हैं पार्ट टाइम में हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, डिपेंड करता है वो कितना काम करते हैं। मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा जो डेढ़ डेढ़ दो दो हज़ार रुपये, दो दो हज़ार डॉलर कमा रहे हैं, डेढ़ हज़ार से दो हज़ार डॉलर पर मंथ कमा रहे हैं और पढ़ाई भी चल रही है, क्लासेस भी अटेंड करते हैं। सो ये सब डिपेंड करता है कैंडिडेट कितना डेडिकेटेड है अपने काम के लिए। लेकिन साथ साथ में ये चीज़ है कि अगर वो पढ़ाई के साथ में उनको वर्किंग एक्सपीरियंस भी होता है तो डेफिनेटली उनका माइंड और ज़्यादा डेवलप होता है और करियर के प्रति और सिंसियर होता है। जो लोग भी प्लान करना चाहते हैं इन दोनों कोर्स में से, उसके लिए हमारी टीम को कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और उसमें से काम है वो ये मान लीजिए कि दो महीने से तीन महीने के अंदर उनका काम ज़रूर हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास में जो वैकेंसीज़ हैं, जिन कॉलेज से टाइप है, उनका काम काफ़ी फास्ट होता है। और जिसके लिए अगला जो इंटेक है ना, वो जुलाई इंटेक है, उसके लिए हम कोशिश मिस हमारा जो अगला बैच है उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। और जो भी काम होगा, ऑब्वियसली सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपको फ़ीस कॉलेज के ही अकाउंट में जमा करना है। कॉलेज के अकाउंट में फ़ीस जमा करेंगे और हमारा जो नॉर्मल कमीशन सर्विस चार्ज होता है ना, वो सर्विस चार्ज आपको ऑफिस में जमा करना करना होगा, जो कि बहुत माइनर होता है। आप हमारी टीम को कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करें, जिससे रिलेवेंट लोग इसका लाभ ले सकते हैं। और जो इंटरेस्टेड लोग हैं, एलिजिबल लोग हैं, 16 साल से लेकर 32 साल के बीच में Male Female दोनों इसमें अप्लाई करना चाहें तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।